जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 22 और 23 जून 2022 के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होंगे, क्या योग बनेगा और ग्रह आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेंगे, जानेंगे आपका कैरियर, व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन कैसा होगा। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो दोस्तों जानते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, क्या नक्षत्र होगा और कौन से योग बनेंगे। बात करते हैं सबसे पहले इन दो दिनों के पंचांग के बारे में। 22 जून 2022 आषाढ़ माह का कृष्ण पक्ष का बुधवार का दिन होगा। नौमी तिथि रात आठ बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगी। इसके बाद दसवीं तिथि शुरू हो जाएगी। सौभाग्य योग सुबह पांच बजकर तीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद शोभन योग शुरू हो जाएगा और अगले दिन सुबह चार बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। फिर अतिगढ़ योग शुरू हो जाएगा। रेवती नक्षत्र पूर्ण रात्रि तक रहेगा और रात्रि के बाद भी रेवती नक्षत्र शुरू रहेगा। सूर्यदेव मिथुन राशि में विराजमान होंगे और चंद्रदेव मीन राशि में विराजमान होंगे। राहुकाल का समय दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट से दोपहर दो बजकर सात मिनट तक रहेगा और अभिजीत मुहूर्त कोई नहीं होगा। बात करें 23 जून 2022 की तो कृष्ण पक्ष का गुरुवार का दिन होगा। दसवीं तिथि रात नौ बजकर तैतालीस मिनट तक रहेगी। इसके बाद एकादशी तिथि शुरू हो जाएगी। अतिगढ़ योग अगले दिन सुबह चार बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। इसके बाद सुकर्मा योग शुरू हो जाएगा। रेवती नक्षत्र सुबह छह बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। इसके बाद अश्विनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव मिथुन राशि में होंगे और चंद्रदेव सुबह छह बजकर चौदह मिनट तक मीन राशि में विराजमान होंगे। इसके बाद मेष राशि में गोचर कर जाएंगे। राहुकाल का समय दोपहर दो बजकर सात मिनट से दोपहर तीन बजकर बावन मिनट तक रहेगा और अभिजीत मुहूर्त यानी शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर पचपन मिनट से दोपहर बारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। दोस्तों 22 और 23 जून को चंद्रमा आपके चतुर्थ और पंचम भाव में विराजमान होगा। तो यहां मीन राशि में चंद्रमा की उपस्थिति आपके लिए ढेर सारे अवसर लेकर आएगी। यहां आपके परिवार में खुशहाली होगी, माता पिता का पूरा सहयोग आपको मिलेगा और आज के दिन आप सकारात्मक होकर कुछ नया काम शुरू कर सकते हैं। परिवार में चल रहे झगड़े या अनबन भी खत्म होगी।
इस दौरान धन कमाने के कई अवसर आपको मिलेंगे तो इन्हें ना गंवाएँ। कामयाबी हासिल करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करें। नए लोगों से जुड़ने का प्रयास करें, क्योंकि नए लोग भी आपकी कामयाबी में सहायक बन सकते हैं। इस दौरान आपके परिवार की तरफ़ से भी आपको कोई व्यवसायिक प्रस्ताव मिलने की संभावना बनेगी, जिसके बारे में आप विचार करेंगे। आर्थिक लेन देन के हिसाब से यह दिन आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा, लेकिन लेन देन में कोई बड़ा जोखिम उठाने के लिए दिन ठीक नहीं होगा तो लेन देन करते समय थोड़ा सतर्क भी रहना होगा। इस राशि के जो लोग नौकरी पेशे से जुड़े हुए हैं, पदोन्नति होने के संभावना रहेगी। उच्च अधिकारियों का आपको पूर्ण सहयोग मिलेगा। और जब चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में होगा तो दृष्टि दसम भाव पर होगी, जो कि आपके करियर और व्यवसाय का भाव है। तो इस दौरान करियर रफ्तार पकड़ेगा, यानी आपको अपने व्यवसाय में वृद्धि देखने को मिलेगी, जिससे आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा। कुल मिलाकर यहाँ चंद्रमा की स्थिति और दृष्टि दोनों ही आपको सकारात्मक रूप से प्रभावित करेंगी। इस राशि के जो लोग बेरोजगार हैं, उन्हें भी रोज़गार के अवसर प्राप्त होंगे और छात्रों के लिए समय शुभ साबित होगा। जो छात्र उच्च शिक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें मनचाहा संस्थान मिलेगा, यानी अनुकूल परिणाम प्राप्त होगा। यह आपका घर का माहौल आपको उदास कर सकता है, यानी घर में वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। तो ऐसे में संयम से, धैर्य से काम लें। और जब चंद्रमा आपके पंचम भाव में होगा तो सर्वार्थसिद्धि योग बनेगा, जो कि अपने आप में सिद्ध योग है। इस योग में शुक्रस्त, पंचक, भद्रा आदि पर विचार करना आवश्यक नहीं होता, क्योंकि यह मुहूर्त अपने आप में सिद्ध मुहूर्त होता है। इसके साथ साथ कुयोगों को समाप्त करने की शक्ति इसमें होती है और यह योग सभी इच्छाओं को, मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला होता है। ज्योतिष के अनुसार कोई भी नया कार्य जो कि सर्वार्थसिद्धि योग में शुरू किया जाता है, निश्चित रूप से सफलतापूर्वक पूरा होता है और इच्छित फल प्रदान करता है। और यहाँ चंद्रमा आपके पंचम भाव में होगा। जब पंचम भाव में स्थित होगा तो उसकी दृष्टि आपके एकादश भाव पर होगी। पंचम भाव जो कि आपकी बुद्धि, विद्या, प्रेम संबंध और संतान का भाव है। तो इस दौरान छात्रों को अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे, पढ़ाई में मन लगेगा, दूरदृष्टि सोच होगी और सूझबूझ से अपने कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त करेंगे। इस राशि के जो लोग प्रेम संबंध से जुड़े हुए हैं, उन्हें भी अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। एक दूसरे को उचित समय देंगे, आपसी मेलजोल बढ़ेगा, प्रेम भाव बढ़ेगा।
इस राशि के जो लोग विवाहित हैं, उनका वैवाहिक यानी दाम्पत्य जीवन खुशहाल होगा और आपको अपनी संतान पर गर्व होगा। संतान पक्ष से ऐसा कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा जिससे घर परिवार में खुशी का माहौल होगा। और यहाँ चंद्रमा की दृष्टि आपके <coughs> आपके आय, लाभ और मित्र के भाव में है तो मित्रों का भी पूरा सहयोग मिलेगा और आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। कई बार कुछ बाधाओं का सामना भी करना पड़ेगा, जिनके चलते आप अपने आप को मुश्किल में पड़ा देख सकते हैं। खासतौर पर इस दौरान अपने गुस्से पर काबू रखना होगा, क्योंकि यह और कुछ नहीं बल्कि थोड़ी देर का पागलपन है। अतिरिक्त आय के लिए अपने सृजनात्मक विचारों का सहारा लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। इस दौरान आपकी योजनाओं में आखिरी पल में भी बदलाव हो सकता है, जो आपको अच्छा फ़ायदा देंगे। योजना बनाकर खर्चा करें, रिश्तों में मधुरता रहेगी, शुभ कार्यों में आप रुचि लेंगे और आप कोई रोमांचक काम कर सकते हैं। जीवन साथी के साथ किसी मंदिर या धार्मिक स्थान पर भी जा सकते हैं। छोटी छोटी बातें बड़ी ना बन जाएँ, इस बात का भी ख्याल रखना होगा। इस दौरान आपको अपने भाई बहनों का भी पूरा पूरा सहयोग मिलेगा और उनके माध्यम से आपको अपने व्यापार में, व्यवसाय में अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी, जो आपके रिश्तों को मज़बूत करेगी। इस दौरान स्वास्थ्य में कुछ उतार चढ़ाव होने की संभावना रहेगी तो अपने खान पान पर, व्यायाम पर थोड़ा सा ध्यान दें, अन्यथा इसका असर आपके कार्य क्षेत्र पर भी पड़ेगा। और इस दौरान किसी को उधार देने से बचें, क्योंकि इस द्वारा, इस दौरान दिया गया धन वापस आने की कम संभावना रहेगी। कुल मिलाकर दोनों ही दिन आपको व्यापार व्यवसाय में उन्नति के नए अवसर देंगे और आपकी आय में भी वृद्धि होगी, निवेश से भी लाभ होगा और आप अपने भविष्य के लिए धन संचय करने में भी कामयाब होंगे। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें।